भैंस के मूँ में बम भटने का मामला आखिरकार यफायार दर्ज हुआ इस घटना को घटे 24 घंटे बाद भी यफायार दर्ज करने में आनाकानी किये पूलिस अधिकारी पर बर्स पड़े राज्य पशू संगोपना मंडल के सदस केशो मुट की कलवाडी शहर के बाहरी राके में जामनूर नाली के पास प्रकाश गवली के भैंस चारा खा रही थी उसी वक्त गेहूं के आटे में जिलेटन मिश्रित बॉम को फिका गया था जिलेटें मिश्रित गेहूं के आटे को खाए भैस का मुः फट गया इस घटना के पीछ मास वयापारियों का हाथ हो सकता है पुलिस इस बात की चान बिन कर रही है भैस के मालिक को परिहार धन देने के लिए सरकार से निवदन किया गया है